अंतरिक्ष में सर्जिकल स्ट्राइक कैसे भारत ने लाइफ सेटेलाइट गिराया। प्रधान मंत्री ने कहा कि भारत ने अंतरिक्ष में एक सेटेलाइट को मांच गिराया है। प्रधान मंत्री ने लाइफ सेटेलाइट हैं जो क्रिशी, रक्षा, सुरक्षा, संचार समेत कई क्षित्रों में सहायता मिल रही है। प्रधान मंत्री ने कहा कि हमारी कोशिश शान्ती बनाय रखना है ना कि युद्ध का माहल बनाना। उन्होंने कहा कि इस कारवाही से किसी भी तरह के अंतराश्ट्रिय नियम का उलंगन नहीं किया है। प्रधान मोदी का देश के नाम संबोधन शुरू होने से पहले लोग तरह तरह के कयास लगा रहे थे। सोशल मीडिया पर कई लोग कह रहे थे कि मोदी आतंगवाद के खिलाफ बड़ी का रिवाई का एलान कर सकते हैं तो कोई कह रहा था मोदी नोट बंदी जैसे फैसले ले सकते हैं। आगे पढ़ें और क्या-क्या उमीदें लोगों ने मोदी से की थी। एक व्यक्ती ने लिखा था कि पी-एम कश्मीर से जुड़े धारा तीन सो सत्तर और पैंते से पर फैसले ले सकते हैं। एक व्यक्ती ने मोदी के ट्वीट पर रिपलाई करते हुए लिखा था कि क्या विपक्ष को डरा रहे हैं। वहीं, ट्वीटर यूजर आउरा के रैक्षे ने लिखा था कि मोदी जी प्लीज रिटारमेंद घोशित्त मत करना। एक अन्य व्यक्ती ने लिखा था कि मोदी जी लोगों के वोट करने को लेकर कोई बड़ा फैसला लेने वाले हैं। कई लोगों ने यह भी कयास लगाया था कि क्या पीए में एक बार फिर नोट बंदी जैसा कोई फैसला लेने वाले हैं। आउट बैब्यो सहब नब्बे ने लिखा प्लीज नोट बंदी फिर से मत करना। आउराम निवस के मवचार ने लिखा कि पूरे भारत में किसानों का करजा माप होगा और किसानों को मुफ्त बिजली की भी घोशना होगी। वहीं कई लोग यह भी कयास लगा रहे हैं कि पी एम मोदी आतंकी दाओ दिब्राहिम या मसूद अजहर के खिलाफ किसी बड़ी कारवाई का एलान कर सकते हैं। सोशल मीडिया पर लोग यह भी चर्चा करने लगे थे कि आचार सहिता लाकू होने की वजह से कोई नीतगत फैसला नहीं लिया जा सकता है। हाला कि मोदी ने तमाम कयासों से इतर एक नई घोशना की।